नमस्कार, आप देख रहे हैं deswa news और मैं हूं आपके साथ दक्षा प्रिया। धीरे धीरे ठंड का प्रकोप बढ़ता जा रहा है। आप महसूस करेंगे कि हल्की ठंड धीरे धीरे करते करते बढ़ती ही जा रही है। ऐसे में इन तस्वीरों को देखिए, तस्वीरें हैं उत्तरी बिहार की, जहां पर घने कोहरे में लिपटी हुई ये जगह नजर आ रही है। साफ तौर से देख सकते हैं तस्वीरों में कि किस तरीके से घना कोहरा छाया हुआ है और ये तस्वीरें जो है ये सुबह की हैं। और बता दें कि यहाँ पर इतना घना कोहरा है कि 50 मीटर की दूरी तक यहाँ पर कुछ भी नहीं नजर आ रहा है। शहरों में तो हालांकि कम कोहरा देखने को मिलता है, लेकिन अगर आप शहरों से कहीं दूर दराज के इलाके में जाएंगे, अगर जहां पर पहाड़ है, नदियां हैं, उस जगह पर अगर आप जाते हैं तो वहां पर आपको घने कोहरे देखने को मिलते हैं। और अब तक बता दें कि दिसंबर का मिड आ चुका है, लेकिन अभी तक जो ठंड की स्थिति है वो काफ़ी कम है। लेकिन अगर आप patna से बाहर निकलेंगे, patna के से दूर इलाकों में जाएंगे तो वहां पर आप पाएंगे कि घने कोहरे में लिपटी हुई वो जगह नजर आ रही है। न-, ये नज़ारा पूरा जो है ये उत्तर बिहार का है। आप तस्वीरों में देखिए कि किस तरीके से ये पूरी जगह जो है इसमें लोग आ रहे हैं, जा रहे हैं और 50 मीटर की दूरी तक यहाँ पर घना कोहरा नजर आ रहा है। ऐसा लग रहा है जैसे बादल हो यहाँ पर। जी हाँ, बादल से पूरा का पूरा ये इलाका ढक चुका हो। वहीं आप साफ तौर से तस्वीरों में देख सकते हैं कि किस तरीके से एक शख्स जो है साइकिल पर जा रहे हैं, लेकिन ऐसे में दिक्कत उन लोगों को होगी जो लोग गाड़ियों से यहाँ पर आएंगे, क्योंकि गाड़ी चलाने में यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा कठिनाई होगी। इतना ज़्यादा यहाँ पर घना कोहरा देखने को मिल रहा है जिसके वजह से लोगों को काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। तो धीरे-धीरे हल्की ठंड बढ़ती जा रही है, शहरों में तो नहीं, लेकिन शहरों से दूर दराज के इलाके में अगर हम पाएंगे तो वहां पर ठंड तेज है और घना कोहरा भी देखने को मिल रहा है। deswa news में फिलहाल के लिए इतना ही। बने रहिए हमारे साथ देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए। धन्यवाद।
सिर्फ खबर दिखाना deswa news का मकसद नहीं, deswa news की कोशिश है कि समाज की सूरत बदलनी चाहिए। deswa news पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।